चंडिगड में जेजेपी विधायक गल की मीटिंग आयोजित की गई इस मीटिंग में इन्सों के राष्ट्य अध्यक्षदिग विजय चोटाला ने कहा कि पूरी पार्टी का स्टैन किसान आंदोलन पर स्पष्ट है उन्होंने कहा कि स्टी की कमेटी पर कमेंट करने का अधिकार नहीं है बता दे कि वह पत्रकारों के सवालों का जवाब देते हुए बोल रहे थे पत्रकारों के एक सवाल का उत्तर देते वे उन्होंने कहा कि भुपेंद्र सिंग हुड़ा को सीएम बनाने के लिए दिग विजय कभी समर्थन नहीं करेगा इस ओरान उन्होंने निर्दलिय विधायक को लेकर शैलजा और हुड़ा पर भी तंजकसा उन्होंने कहा कि अभै चोटाला दो लाइन का इस्तिफा लिक कर दे उन्होंने तंजकस्ते हुए कहा कि उंगली कटा कर अभै चोटाला शहीद होना चाहते हैं उन्होंने कहा कि किसानों के कंदे पर बंदूक रख कर हुड़ा राजनीती कर रहे हैं इस अफसर पर उन्होंने मीडिया की माधियम से सभी को मकर सक्रांती की शुबकाम नाय दी उन्होंने कहा कि इनसो को नया रूप दिया जाए इसलिए भी काम होगा उन्होंने कहा कि कोरोना वैक्सिनेशन के टीके को सरकार खास कर छात्रों को मुफ्त मुहया कराए उन्होंने कहा कि यूवा पीड़ी देश का भविश्य है उन्हें भी कोरोना का ठीका मुफ्त मुहया कराया जाए चन्रिगर से समाधाता खुश्मू नेव की रिपोर्ट वो तो रात को आदी रात को सपना जब देखते हैं उटाजी गैरी नीद में तो वो चीफ मिनिस्टर की कोठी में सो रहे होते हैं अगर सुबह आँख खोलते हैं तो फिर वो अपने घर पर होते हैं कि वो तो चैलेंज कर रहे हैं कि बहुत चैलेंजिंग बात के ही हैं उनने हमारी डेमोक्रेसी के लिए उँली कटायकर शहीद बनना चाहते हैं यह वो ही अवे सिंग जी हैं जिनने क्या अविमन्यू की हार पर यह कह था यह हार जाएंगे तो मैं राजनीती नहीं करूँगा यह वो ही चैनल पर लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें। भन्यवाद।